फिर से कुछ लोगों ने कागज सब्थ समझ में नहीं आया चलिए एर यहिस सुरू करते हैं हम लोग जो को याद होगा कि हम लोगोंइ मसल फाइबर बनाये तो चलिए एक बार फिट से बनागे कि कोशिस करते हैं सायत समझ में आई जाए अब रहा था मसला फाइबर एक सिंसीष्यल सेल का कॉम्बिनेशन है क्योंकि यहां पर एक न्युक्लियस है कि बहुत सारे बहुत सारे न्यूकलेस हैं कि मैंने बोला था सारकोब्लास या तो मायोब्लास की बात करो तो यह embryonic condition में immature condition में अपनी immature condition में fuse हो गई पर यहां पर बहुत सारे साइटो प्लास्म और नूकलेस अपस में फ्यूज हो करके एक स्ट्रिक्चर बनाए जिसका नाम क्या है, फाइबर, कौन सा फाइबर? मसल फाइबर, क्या नाम एटा? मसल फाइबर, क्या फाइबर, क्या नाम एटा? मसल फाइबर, क्या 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 फाइबर, क्य कोछ पैसे light, कुछ ना, माल लिजे यह light band है और यह dark band है, फिर light band है, dark band है, light band है and then dark band है, तो मैंने बोला था, light और dark band का आपस में बेटा, alternate condition है, जो ज्यादा गारे कलर के हैं दिया हूने इस dark band, और जो बेटा आपके light कलर के हैं, that is known as light, बता ये कौन सा band है? बोलो कुछ बच्चों कोई समझ में नहीं आए कि थिन अली का मतलब क्या और यह क्या मतलब थीक एंप यह मैंने का था कुछ चीजें आपको सीखनी है और वो भूलनी नहीं बता हो लाइट बेंड का दूसरा ना कैसा थिन पताए जो बेंड थिन है कैसा है थिन मतलब बहुत चोड़ा की पतला वो किसका बना है एक्टिंगा एक्टिंग का बना है इसी का नाम है लाइट बेंड कालर है फैसा बड़ा और अगर इसमें लाइट डाली जाये क्या डाली जाये लाय तो यह आइसो ट्रोपिक condition so karthakya bata iso to yad rakhna isi ka naam hai iso tropic band and that's why it is also known as eye band chaliyye bata hai thin alley me charo point bethau joh aap ki muscle fiber me alternate band hai ek patla aur ek chowda patla wala thin thin kiska bana hai ität life band i flavor high and a i-a i-a you with her as always angry among other jobs eye band the reason why i am took بل throw to the details about Carbono i was इसके बिचारफ याद रखने one is take kiska bana Haianya ok ca mana ta big the scarf high ist awake or wrong Markada ni yön or , आइसो टॉपिक में हैं अगर मिलाइक डाली जाए तो यह बैंड आइसो टॉपिक का लिया का ऑिक घॉन हेट आइसो लोग इतना सिखाया है और अभी मुझे मालुम है इससे कुछ समझ भी नहीं आता मुझे में मालुम हैُ से कुछ समझ बने हैं मैंने आपका brain और mind prepare करने की कोशिस किया कि जब आपको कोई भी बड़ी stripped muscle दिखाई पड़े तो उसमें जो गहरे color का दिखाई पड़े आप उसे dark बोल सके और जो हलके color का दिखाई पड़े उसे light तो गहरे और हलके color की पड़े हैं light and dark light and dark band present हुआ light and dark present में से कभी कोई light बोले तो बोलो isotropic और बोलो actin का बनाया और कैसा है thin और कोई कोई dark बोले तो बोलो सब डार्क band है anisotropic है myosin का बनाया ऐसे किसी भी fiber की जब हम लोग electron microscopy करेंगे क्या करेंगे electron microscopy microscopy यानि अगर हम लोग उसको और बढ़िया microscopy से देखेंगे इसे और बढ़िया microscopy से देखेंगे तो यह हमें कैसा दिखेगा आई यह हम लोग वैसा देखने की कोशिस करते हैं जब हम लोग इसकी electron microscopy करेंगे तो यह हमें दिखने वाला है कुछ अलग ही कलर का, कुछ यू दिखने वाला है बेटा, कि जब हम इस मसल को और डिटेल स्टुक्चर से देखेंगे, तो हमें लाइट बेंड के बीचो बीच, किसे बीच? लाइट बेंड के बीचो बीच मुझे एक एक इलास्टिक लाइन मिलेगी, and that elastic line is known as Z line, let's suppose, let's suppose, ये एक लाइन मिले मुझे, let's suppose, एक ये लाइन मिले मुझे, let's suppose, मुझे ये एक लाइन मिले है, अमें कोशिज में हों कि आपको इस समझ में आ ले, ये जो line मिल रही है, इसका नाम रखा मैंने, Z line, फिर से बलो, इसका बेना, Z line, और इसका बेना, Z line, अभी diagram गरबड होगा, इसलिए अभी देखने की कोशिज करणा, ये जो Z line है, इस Z line से जुड़े हुए मिलेंगे मुझे, अक्टिन फिलामेट, बोलो, दोनों तरफ मुझे अक्टिन फिलामेट मिलेंगे, like this, तो आगर मैं इस structure का कुछ boundary क्रियेट करने की कोशिज करूँ, तो मुझे कुछ ये light color का band दिखेगा, कैसा दिखेगा? Light color, वह तो light color के band के बीचो बीच, पस इतना सीख जाओ, मज़ा आज है, बोलो, और z-line से जुड़े हुए फिलामेट, फिर सबलो, बस इतना सब्दियाद कर ले, चाहे जितना time लगे, इसको भूलना नहीं, एक्टिन फिलामेट, z-line के दोनों तरफ क्या मिलेंगे, एक्टिन फिलामेट, let's suppose, again this, z-line के दोनों तरफ एक्टिन फिलामेट, अगर मैं इसकी बाउंडरी क्रिएट करूँ, तो this is एक्टिन फिलामेट, अब बताओ, ये कैसा बैंड होगा, light band, light band होगा, light band के भीच बीच बीच, किसका बना है, acting phil, चलो अभी इसके बारे में बताओ, ये कहुं सा होगा, acting phil, ये भी क्या होगा, acting phil, ये भी क्या होगा, acting phil, and all of them are the acting phil. अगर मैं इसकी boundary create करने की कोशिस कर हूँ, तो this is somehow z line. अब आपके बीच में जो खाली जगे दिख रही है, आपको लगेगा कि sir, ये ये बेटा, ये क्या होगा, ये क्या होगा, ये क्या हवा होगा, नहीं. इसके बीचों बीच, आपको एक m line मिलेगी, कैसी मिलेगी? M line. अगर मैं बोलू, this is line known as M line. This is line known as M line. और इस M line से बीचा, जुड़े हुए structure मिलेंगे, जिनका नाम होगा, myosin filament. बोलो क्या? Myosin filament. अब याद रखना, myosin filament का विस्तार जहां तक है, ये देखो. वो एक्तिन filament के अंदर गोश्च चुड़े है. Myosin filament का विस्तार जहां तक भी है, वहां तक बेटा बेंड जाएगा, और that band is known as dark band. पिट से बोलो, आप कहरें ते, sir, ये है light band, मैंने कहा था, light band में क्या present है? acting. पिट से बोलो? acting. लेकिन मैं अपनी भासा सुधारता हूँ, कि sir, जहां तक बेटा ये light, light का नाम बताओ, M-Line. हाँ? M-Line. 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 चला यह नहीं ठीक जाओ बेड़ सारी फिर्सकोसिस करते हैं अब जल्द कुसिस करना कोगि आपको आगया है बताइ Taylor में किसका structure बना रहा हूं muscle-fibril का की fiber का muscle-fibril है बताव यह जो structure बना रहा हूं यह सार-को-सारन को लिमा है no sir अब बताइक सार-को लिमा में कितने प्रकार के बेंड यह यह प्का यह लिगा है कि there is there is a band known as light band or just light band के बीचो बीच में में पास एक line है जल्दी बोलो कौन से line? sir यह z line है एक और line किचे एं? बोलो क्या नाम है? एक और लाइन कीचे हैं, बोलो क्या नाम है, जैड लाइन, अब बोलो बताओ, ये कौन से लाइन, और ये कौन से लाइन, जैड लाइन, तो बोला गया, जैड लाइन से क्या निकल रहा है, तो सर्य यहाँ से निकल रहे है, फिलामिंट, नाम बोलो, आर्ट वाट टाइम लग अभी थोड़ी दिर पास समझ में आजएगा क्यों यह थिन हैBH अभी आप इनके बारन बनाते रहें बताइये यह कौन से filament है Actin Filament Again this filament is known as Actin Filament This filament is known as Actin Filament बस मैं तुम्हें यह दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ क्योंकि आपके पास यह idea होना चाहिए बताईए इस लाइन का नाम ये वाले का नाम जेड लाइन इसका नाम आगे भी क्या होगे बहुत सारी जेड लाइन होगी और इनमें बेटा बेंड होगे लाइट और डाइन अच्छा जो बीच-बीच में जगह खाली पड़ी हुई है उस जगह पर मैंने आपको एक लाइन बताई बोलो कौछ से Z-Line के M-Line फिर से बोलो फिर से बोलो M चलो दो M-Line के साथ काम करते M-Line बेटा जहां तक जा रही है उससे निकल रहे है Myosin Fiber बेट से बोलो Myosin Fiber निकल रहे है और Myosin Fiber जहां तक मेटा निकल रहे, see this, मायोसिल फाइबर जहां तक पहुँच रहे हैं, वहां तक जो बैंड पड़ा हुआ है, देखो मैं इमेजिनरी लाइन बता रहा हूँ, बताए इस बैंड का नाम क्या होगा, दार क्या होगा, फिर से बला, फिर से देखो, इधर देखो, अब जरह मैं बोलू, ओ मुझे बताओ, जहां तक बलु फाइबर हैं, जहां तक भी आपको बलु फाइबर दिख रहे हैं, बताए ये कॉन सा बैंड है, बहलो ये कॉन सा बैंड, डार्क बैंड, तो डारीक बैंड का दूसर नाम क्या था, अब जरा गौर से देखना बची हुई जगें बची जो भी जितनी भी जगें बची दिस बताइए किस बैंड का नाम क्या है अब बताओ आई बेंड के बीच ओ बीच में क्या है अच्छा मायोसिं बोलने वाले अरे बेखूप इस लाइन का नाम बिना ढांट खाई मानते नहीं हो बताओ इस फिलामें का नाम आप जब आप चाहिए मुझे साइडन से बताओ आई बेंड जहां पर है वहां पर बताओ मायोसी प्रेंट्रेट हो रहे कि नहीं हो रहे है नहीं प्रेंट्रेट हो रहे है इसलिए आई बेंड थिक है कि थिन है और जहां तक भी बेटा मायोसीन जा रहा है जहां तक भी, वहां पर कौन सा बेंड है? एफ़र, एण आईसोट्रॉपे, आईफ़र, आईसो ट्रॉफिक, अब बताव, आईसोट्रॉपे अब आइसोट्रॉपे, थिख है कि थिं? एबेंड, थिंग, I- Comics, अब मैं जो पूचूं बताओंगे? सब्सक्यां ons Hunting यहां सोट्रमिंद उसा इस पूरेबंड का नाम यहां अगンド का नाम और इसका कारन एक्टिन है की मायो से, मायो से, याद रखना, एक्टिन की अगर छमता होती है अनाइसोट्रोपी, तो इस जगह पर भी अनाइसोट्रोपी होती, यस और नो, इसका मतलब एक्टिन की छमता है अनाइसोट्रोपी, नहीं है, तो किसकी छमता है, मायो से, तो मायो से जहां तक ग लेगा जो ओवरलैप नहीं कर रहा होगा, देखो यहां से यहां तक, बता ओवरलैप है कि नहीं, नहीं है, और आगे चलते जाओंगे तो एम लाइन होती जाएगी, देखे, बनाने में मुझे थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन मैं जगर बनाओ, तभी तुम्हें समझ में मुझे तो नहीं लग रहा कि तुम्हें समझ में आ रहा है, एक कोशिस और, अब आप करेंगे मेरे साथ, बताएए मैं क्या बना रहा हूँ, फाइबर की फाइबरिल, पाइबर की कोशिस करते हैं, आप बिलों बिल्कुल कॉंसेंट्रेशन चाहिए 200%, बताओ ये सारको प्ल सारको प्लास के अंदर, एक्टिन और, पकार, और एक्टिन और मायोसी बेटा, अल्टरनेट में में हैं, मैंने आपको इमेजिनरी लाइन बनाने के लिए बोला, बनाओ इमेजिनरी लाइन, क्या नाम है, जैड लाइन, पिर मैंने बोला, एक और बोनाओ, जैड लाइन, ब यहां तक अपर निकल ने जहां तक एक्टिन फाइबर निकल रहे हैं यह कंडिशन आइसो टौपिजम की अनाइसो टौपिजम होनी चाहिए, अब आप एक एक करके सीखो बहुत सारी चीजह तो एक साथ बहुत जबहुत ज़ोगा कन्फ्यूजन होगा, चलो इसका नाम इसका नाम और हमने माना कि ये light band है बोलो क्योंकि ये बना है acting का फिर से बोलो और हमने ये माना कि सर ये भी किसका बना है acting का मैं एक और बना दूँगा लेकिन आप मेरी मदद करते रहो बताओ ये imaginary line शोरी ये line है imaginary नहीं real line है elastic कसी है elastic अब हमने बीचो बीच एक और line की थी और इस line का नाम रखा M line पिर से बोलो M line इस वाली का नाम M line इसका नाम M line इनका filament head paint इनका filament M line M line एक्चुली बहुत पतली line है लेकिन मैं दिखाने के लिए ऐसा बना रहा हूँ बहुत पतली line है यह M line अच्छा M line से निकलने लगे fiber acting की मायो से myosin और मायो से in isotropicism के anisotropic बताो यह वाला anisotropic बताो ये वाला anisotropic ये वाला anisotropic ये वाला भी anisotropic तो ये वाला region जहां तक जा रहा ये anisotropic तो anisotropic तो मैंने का जहां तक भी एन आइसो ट्रॉपिजम है वह वाला बेंड क्या कहलाएगा अपैसर मोलो नहीं का सर ये तो ये बेंड आया होगा नाम क्या होगा ये इसकी एक लाइन रही होगी नाम क्या होगा? M line पिर से बला M line तो पता हो ये वाला band भी जहां तक गया होगा नाम क्या होगा? A-ment ये रहा A-ment तो isotropism और anisotropism are the properties of filament properties of filamin actin की property isotropism andliers और myosin acab myosin यहां से यहां तक पहुँच गया तो iso के n iso? पकर और myosyl यहां से यहां तक पहुँच गया तो क्या होगा? आई इसो लेकिन पेटा actin यहां से लेकर यहां तक है तो सर आप ने क्यों नहीं बोला कि यहां से लेकर यहां तक I band है? नहीं क्योंकि isotropism light traveling property है अगर light यहां से गुसी तो एक्टिन होने के बावजूद भी मायोसिल लाइड में आइसो ट्रॉपिशन करेगा के नाइसो इसलिए इतना बड़ा जोन जितना छोटा सा जोन इस जोन जिसमें केवल और केवल कौन है एक्टिन फिर समलो वो क्या कहलाएगा आई बैंट तो बताओ आई बैंट इस ठेक और थिन और बेटा ऐबैंट आई बैंट अब में जो पुछी बताओगे तो अच्छा रहेगा बताओ आई बैंट में एक्टुली कौन सी प्रोटीन है एक्टिन एक्टिन में मायोसिल के साथ एक्टिन ही ओवरलाप करती है, लेकिन I know anisotropism is not the feature of acting, so that's why we are telling that A band is totally due to myosin, क्या बोला मैंने, समझ गया है, मैंने बोला ये पूरा band A band है, ये बात और है, कि इस band में myosin के साथ कुछ जगहें पर क्या है, acting, लेकिन acting की वज़े से anisotropism, किसकी वज़े से, myosin, तो हम बताओ, A band होना किसकी वज़े से माने भी है, नहीं है, और ये बात और है, कि जहाँ-जहाँ acting है, वहाँ-वहाँ पर isotropism, क्योंकि कुछ जगह पर ये overlap है, वहाँ पर isotropism, जहाँ overlap, नहीं है, वहीं पर क्या है, आई है, नहीं आया, आगया, अब आओ, अब बोलते हैं कि आगर मैं इस line को M line बोलू, तो ठीक है भाई, बोल दो M line, कोई फरक नहीं पड़ता, सरीय, M line है, फिर बोलते हैं M line के दोनों तरफ myosin है, क्या है, पर myosin का कुछ हिस्सा, कुछ हिस्सा acting के साथ overlap है, कुछ हिस्सा acting के साथ overlap है, तो जैसे acting का कुछ हिस्सा overlap नहीं है, वैसे ही myosin का भी कुछ हिस्सा overlap नहीं है and that zone is known as H zone, बताँ H zone is found in overlap के non-overlap I band is found as acting filament, बलो, जहां तक acting, वहां तक I band अईसा नहीं है, जहां पर overlap नहीं है, वहां पर I band है, जहां overlap है, वहां पर A band अब अपनी NCIT निकाले, क्योंकि मुश्किलें यहां नहीं है, वहां पर है NCIT नहीं समझ पाओगे तो तुम मुझे ही का लियन दोगे, डाइग्राम देखो पेज नंबर कौन सा है, 305, 305 के नीचे वहला डाइग्राम देखा, काली काली लाइन जो है, वो कौन से लाइन है, जैड लाइन, काली लाइन का नाम जो तुम्हारी को कह है, जैड लाइन, यहां पर yellow है, वहां पर black है, जैड लाइन Z-line के दोनों तरफ कौन से filament निकले है, acting की myosin, acting, इधर सभी कौन से निकले, acting, acting जहां तक विस्तारित है, जहां तक, वो isotropism सो करने चाहिए, क्या सो करता है, isotropism, लेकिन भगवान ने क्या डाल दिये, myosin, और myosin का nature, isotropism, light डालने के जैसा यह area कैसा होगा, anis, तो anisotropism किसका feature है, myosin, यह बात और है, तुस एरिया में कौन गुजगे हैं, acting, लेकिन उनके होने से कोई फर्ख, पका, तो बताओ, anisotropism is the feature of myosin, तो जहां तक myosin का विस्तार है, कौन सभी है, और इस साब से, जहां तक acting का विस्तार है, वहां तक, क्या होना चाहि है, किना हिस्सा, कुछ हिस्सा इधर overlap है, कुछ हिस्सा इधर overlap है, और यह हिस्सा किस bend में घुसा है, a bend, तो बताओ, वह हिस्सा a bend का part हो गया, तो जो हिस्सा over flap, नहीं है, उसका नाम eye lab, तो बताओ, acting का वो हिस्सा, acting filament का वो हिस्सा जो overlap, उसका नाम eye lab, और myosin filament का वो हिस्स जो overlap नहीं है और पूरा myocene एव है और बोलते हैं दो z-line के बीच का बेटा पार it is a functional unit बोलो क्या नाब यास nerve sorry muscle की functional unit है and that is known as sarcomia बोलो अब आप पूछेंगे कि sarcomia को functional unit क्यों बोलते हैं तो functional unit बोलने का कारण ये है कि यही sarcomia है जो muscle के काम को करती है और muscle का काम होना है contraction बोलो के नाब और muscle जभी भी contract करेगी तो उसका कुछ हिस्सा छोटा हो जाएगा कौन सा हिस्सा छोटा होगा वो किसके respect में देखोगे sarcomia तो अगर sarcomia छोटी होने लगी सर्दीट बंकर आवेसी एसी बंदा पाल को खाहिग हो एंग को एंग करीैं। आपकेटे जब करते हैं जब के honest गार अभी मुठ्टी बंद करो अभी साही है? ठीक है? ओके तुमारे पास दो बेंड है एक कौन सा? ए बेंड और ए बेंड के बगल में कौन सा बेंड है? आई बेंड मैं बार बार समझाते हैं साहत पड़ भी जाओ ना और तुम नहीं जवाब देपाऊगे तो मेरी गलती नहीं जहां तक मायो सिन का विस्तार है ए का मतलब एनाइसोट्रोपिजम वहाँ की लाइट की एक्टिविटी एनाइसोट्रोपिक होंगी अब यह और है कि वहाँ एक्टिण बुजग है वो निचर बदलने वाला इसलिए जहां तक केवल एक्टिण है जहां तक और ओवरलैपिंग उस जगे का नाव आई गया है याद रहेगा फिर मैंने बोला दो जड़ लाइन की जगे बीच की जगे नाम बताओ सारको मियर कल को तुम बोलो सर यहां पर भी एक जड़ लाइन है बिल्कुल इसका भी नाम सारको मियर सर वहाँ पर भी है सारको मियर सर यहां पर भी है सारको तो बोला गया सारको मियर is a functional unit बोलो और किसी भी नाम को बहुत सही से बढ़ा करो why it is known as functional unit कि को बेटा मसल का function इसी unit के respect में divide किया जाएगा किसके सारको मियर इसी के respect में define किया जाएगा मतलब मसल अगर contract हो रही है तो मसल छोटी हो रही है और अगर मसल छोटी हो रही है तो उसका क्या part छोटा हो रहा सारको मियर अगर मसल रिलैक्स हो रही है तो उसका कुछ part रिलैक्स हो रहा हो बड़ा हो रहा क्या रिलैक्स हो रहा सारको मियर तो हम सारको मियर के respect में देखते हैं कि मसल contract हो रही है कि muscle relax हो तो सारकों यह वो जगह है वो unit है वो उतना place है जिसके respect में हम muscle के contraction and relaxation को define करते हैं और इस contraction and relaxation को define करने की इस वज़े से इसे हम क्या बोलते हैं functional unit क्या बोलते हैं इसके बजाए हम अगर detailed structure में जाएं तो घबराना मच पिर से बोलो अपने मन में देखो तो यह सब आ जाएगा अगर मैं वहनूँ कि मेरे पास fiber के of entry मानने की जगए मैं fiber के अंदर entry मानो सबसे अंदर क्या मिलेगा सबसे बाहर मिल क्या मिलेगा सारको लें मा, अंदर सारको प्लास, उसके अंदर इक कौन एक्टिंग दूसरा एक्टिंग मायो सिन में लाइट और डार्क बेंड होगे ये बात और है कि मैंने पहले पढ़ाये था लाइट बेंड किसका बना है एक्टिंग अधी तक वही सही डार्क बेंड किसका बना है मायो सिन ये बात और है कि मायोसिन के कुछ इसे में कौन आ गया एक्टिंग ओवरलैप कर गया है अब बिना देखे बताओ क्या आपको Z-Line दिख रही है Z-Line दिख रही है Z-Line से क्या फिलामेंट एक्टिंग बोलो एक्टिंग अलर एक्टिंग Actin filament जहां तक हैं वहां तक light band नहीं है एक rule है Myosin filament जहां तक है वहां तक A band की I band A band Isotropic Anisotropic Anisotropic इसके बीचों बीच में कौन सी line है Am line और बिटा light band के बीचों बीच में Z line दो Z line के बीच का पाँ सारको मिन जवाब देना जवाब देना जो light band उसमें actin filament है और actin filament याद रखना actin filament का वो हिस्सा जो overlap वो light कहें कि dark और जो overlap कर रहे है वो किसमें चलागे है तारक मतलब ISO के NISO ISO के NISO ISO तो Myosin का जहां तक विस्तार है Myosin का जहां तक विस्तार है A की I A है और बिटा जहां पर overlap नहीं है वहाँ I दो जिन लाइन के बीच साथ को लिए है बहराल आप I band बात करो या A band बात करो कुछ भी बात करो आप actin और Myosin की ही बात करेंगे याद रखना तो जब हम लोग actin filament को detail में पढ़ते हैं तो actin filament के detail structure भी अजीब हैरान करने वाले हैं तो हम लोग actin filament के structure को पढ़ने के लिए पढ़ते हैं पढ़ते हैं तो फाइबर इसके लावा ट्रोपो मयोसिन दो फिलामेंट और बहुत सारे ट्रोपोनिन देखिए टॉपिक कहां से छूटा हमारे पास पता हो लाइट बेंड और डार्क बेंड दिख रहे हैं एन आइसो ट्रोपिक और आइसो ट्रोपिक दिख रहे हैं कौन है एन आइसो ट्रोपिक मयोसिन की एक्टिटिन कौन है आइसो ट्रोपिक आइबेंड याद है हम लोग यहां पर आइबेंड के अंदर गुसे किसके अंदर I-band, I-band में कॉन प्रिजिन है, Actin, और बोला गया Actin के जो फिलामेंट है, जो Z-Line के दोनों तरफ है, इस फिलामेंट, ये फिलामेंट किस से बने हैं सर, ये फिलामेंट किस से बने हैं, they are made up of 3 protein, फिर से बोलो, 3 protein, number 1, F-A, F-A, V-A, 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 V समझने की कुशिस करते हैं। आप सबसे पहले देखेंगे there is one protein structure which is globular in nature. गोल-गोल होने की वज़े सही से हम लोग बोलते हैं globular. और ये globular actin protein है, यानि actin नाम की protein का बना है लेकिन ये globular structure है. ये जो globular structure है, इसको हम लोग मानते हैं monomer, बोलो क्या मनेंगे हैं? जैसे हम लोग moti को आपस में जोड़कर mala बनाते हैं तो moti is monomer की polymer और mala इस तो बोलते हैं कि ये जो गोल-गोल आपको गोल-गोल आपको actin देख रहा it is known as g-actin what is g-actin? globular actin फिर से बोलो globular actin तो बोलते हैं globular actin polymer बनाने लगी polymer बनाने लगी मतलब एक बहुत लंबी chain बनाने लगी globular actin और globular actin जब बहुत लंबी chain बनाने लगी तो हमें लगा कि ये तो fiber बन गया और ये fiber बन गया actin का किसका बन गया? actin का पर बताओ इसमें एक G है भी बहुत सारे हैं इसलिए हमने इस Actin का नाम रखा F Actin फिर सबनो और F Actin का मतलब Fiber Actin फिर सबनो Fiber Actin is Molimer की Polymer? Polymer Monomer? Polymer और ये Polymer किसका है? G Actin जब बहुत सारी G Actin आपस में जुड़ी तो क्या बन गया? Fiber और इसमें एस F Actin तो बोलते हैं ऐसे F Actin के दो Fiber ये ना पहला Fiber, see this ये दूसरा Fiber F Actin के दो Fiber एक दूसरे के ऊपर Cross या पर बेटा Cross बनाते हुए निकलते हैं तो बताइए F Actin के कितने Fiber दो F Actin के Fiber और वो दोनो F Actin किसके बने हैं? G Actin जब दो Fiber एक साथ चलते हैं तो इन्ही दो Fiber के साथ चेन चलती हैं एक प्रोटीन की और वो भी दो चेन पहली चेन का नाम है बेटा इसका नाम है बेटा ट्रोपो मायोसिन फिर सबनो और ट्रोपो मायोसिन के भी बेटा दो चेन हैं किद्री चेन हैं? चेन हैं पस आपको आजियूम करना है तो पताये जो ब्लू कलर के स्ट्रॉक्चर्स बनाएं मैंने ये क्या है ट्रोपो मायोसिन तो देर आट ट्रोपो मायोसिन देर ट्रोपो मायोसिन स्ट्री ट्रोपो मायोसिन और दूसरे कितने एफेक्टिन तो बता आप कितनी बेटा बेटा रस्यां चली ट्रोपो मायोसिन की? दो तो ये जो पीला वाला रहा वो एफेक्टिन रहा बाकी ये वाला रहा ट्रोपो मायोसिन और इन ट्रोपोमाइसिन में जगे जगे पर प्रेजन्ट है एक्टिव साइट्स क्या प्रेजन्ट में बेटा एक्टिव साइट्स प्रेजन्ट है इन जगे जगे की एक्टिव साइट्स पे बेटा एक स्मॉल प्रोटीन बेटी हुई है और ये स्मॉल प्रोटीन बेटा इडिस नोन एस ट्रोपोनिन बोलो कौन मेटा रहा है ट्रोपोमाइसिन की ट्रोपोनिन ट्रोपोनिन और तब जाकर के एक एक्टिव फिलामेंट बनाए अब बताइए एक्टिव फिलामेंट बनाने के लिए क्या क्या चाहिए बोलो F-Aktin, Tropomycin, Troponin Troponin के एक ग्रूप की बहुत सा और बेटा कितनी चेन Tropomycin कितनी 2, F-Aktin की 2 और F-Aktin का मतलब Monomer की Polymer F-Aktin is a Polymer and G-Aktin is a Monomer और इस तरीके से एक filament बना आपके सामने और ये filament क्या कहला रहा बेटा तो अगर मैं कल को बोलू कि ये बेटा Z-Line है, बोलो Z-Line से एक्टिन फिलामेंट निकले तो बोलो इस एक्टिन फिलामेंट में क्या क्या होगा पता नहीं क्या क्या होगा F-Aktin होगा Propomycin होगा Proponin होगा कितने ट्रोपो मायसिन कितनी लेयर बेटा ट्रोफ एफेक्टिन की और जगह जगह पर पता हूँ ये कौन है तो जेड लाइन में जो ये स्ट्रक्चर बन रहे है उनका नाम क्या है एक्टिन खिलाइन पिर जो लो तो जो सर ऐसे खीच के बना देते हैं कि सर ये रहा है एक जेड लाइन फिर बोला गया कि ये है एक्टिन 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 नहीं है इसमें एक लोग है कि तीन लोग इसमें भी तीन लोग कहते हैं अगर इस जगे ट्रोपोनिन न होता तो यहां एक active site खाली होती है जिसमें मायो सिन आ करके जुड जाता कौन कौन तो बताओ इस जगे पर कौन घेर कर बैठा है ट्रोपोनिन फिर दो रोपोनिन अटा दो किसकी जगे खाली मायो से तो क्या Myosin यहाँ पर आकर जूट पाएगा ? कैसे जूटेगा वह वह बातें बताऊगा तो कल को पूछा जाए ट्रोपोन इन किस active site वो बढ़ पेटा है Myosin की active site किसकी active site Myosin हटाएं इसे आपाएगा मुझे तो पहले ही point से मालूम है कि तुम कुछ नहीं समझ रहे हो filament दीख रहा कि fiber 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 के अंदर sarco lemma दीख रही है sarcoplasm दीख रहा myofibril दीख रहे actin myosin दीख रहे dark light band दीख रहे a band i band दीख रहे myosin actin दीख रहे अब लेगा z line दीख रही है z line के दोनों तरप actin के myosin m line दीख रहे है m line के दोनों तरप myosin z line के दोनों तरप acting m line के दोनों m on overlap कर रहा है जहां जहां तक मारी बन्म के राए वहां वहां जहां जहां तक I जहां जहां तक acting वहां वहां तक I-Band क्योंकि कुछ पोर्सन M और ओफ और ओवरलाप कर रहा है जो ओवरलाप वो किसमें गया dark nan आइसो के नइसो तो acting जितनी जगह ओवरलैब दो Z-Line दिख रहे हैं? दोनों का Beach Space दिख रहा है? नाम बताओ, क्या ये Functional Unit है? ये Contract हुई तो Muscle Contract, ये Relax हुई तो Muscle Relax, तो अब हम घुसे ये, कि जिसे तुम Actin बोल ले, जिसे तुम Myosin बोल ले, वो दिखता कैसा है? तो हमने क्या किया? Electron Microscopy, और जब हमने Electron Microscopy देखी, तो दिखाई पड़ा Actin Filament, एक रसी का है कि दो, दो और दो, छ्या, और बीच-बीच में, प्रोपोर में, तो चलो पहले, G-Actin दिख रहा है, गोल-गोल Actin is, G-Actin, G-Actin का Fiber दिख रहा है, ये, F-Actin, तो रसी का नाम, F-Actin, बंदे का नाम, G-Actin, तो G-Actin मिल करके Polymer दो, दो पाले में रसीयां चल रही है, इनका नाम है F-Actin, और इनी के side by side, Tropomycin, चल रही है, कितनी, दो, दो ट्रोपोमाईसिन, दो, अब ट्रोपोमाईसिन के पास, एक्टिन के पास की ट्रोपो, एक्टिव साइट से हैं, और जगे-जगे की इन एक्टिव साइट पे कौन बेटा है, ट्रोपोनिन, बोलो, और ट्रोपोनिन बेटा, फाइबरस है, कि बेटा, ग्लोबलर, ग्लोबलर, और जगे-जगे पे बेटा हुआ है, तो बताओ, किसी भी F-Actin filament में, किसमें, एक बात की तीन बात, तीन बात या दा हैं, बोलो, F-Actin, ट्रोपो-मायसिन, नहीं आया, अगर मै ट्रोपो-निन हटा दूँ, क्या टा दूँ, जगे खाली हो जाएगे, कौन आएगा, मायसिन, कैसे आएगा, पता नहीं सर, लेकिन आएगा, कौन, अगर मायसिन आ जाता, तो एक्टिन और मायसिन का कॉम्प्लेक्स बन जाता, खैर नहीं आया, तो कोई बात नहीं, आएए, हम लोग structure of myosin filament भी देख लें, structure of myosin filament, फिर से सुनो, myosin is again a polymer protein, myosin एक polymeric protein है, ये भी एक polymeric protein है, भाई हो, and this myosin is made up of myromyosin, made up of myromyosin, और अगर कोई पूचे, what is myromyosin, तब आप बोलना ही है कि polymer है कि monomer, monomer, जैसे मैंने बोला था, F acting is, और उसका monomer, G acting, याद है, वैसे बिटा, myosin का, किसका, myosin का monomer क्या है, myromyosin, फिर से बोलो, myromyosin, याद रहे हैं, अब आगे बठा, कहते हैं सर, या myromyosin कैसा दिखता है, बुलते हैं, myromyosin में तीन पार्ट दिखते हैं, एक तो दिखता है, head, it is head, एक दिखती है, इसमें arm, head के साथ दिखती है, arm, और उसके बाद दिखती है, tail, तो किसी भी myromyosin को देखोगे, जो monomer है, ये polymer है की monomer है, ये तीन पार्ट रखता है, head, our, tail, फिर से बोलो, head, our, tail, बोलते हैं, head और arm को मिला करके, हम लोग नो, head और arm को मिला करके बोलते हैं, कि ये heavy myromyosin है, कैसी है, heavy myromyosin, एन इसे हम नाम देते हैं, HMM, that is known as heavy myromyosin, और हम मानते हैं कि इसका molecular weight, बाकी myosin के पार्ट से ज़्यादा, बाकी बसती है, tail, और tail वाले portion को हम लोग बोलते हैं, LMM, and that is known as light myromyosin, तो बताईए मुझे, कि myosin is a monomer की polymer, और अभी तक मैंने polymer बनाया नहीं, अभी तक क्यों क्या बनाया है, monomer, तो मैं monomer की सकल देखता हूँ, तो monomer की सकल का नाम क्या है, myosin की myromyosin, और myromyosin, खुद में कितने पार्ट में, ती, खुलो कौन है, head, arm, tail, फिर सबलो, head, arm, tail, head, arm, tail, और head और arm मिलकर, HMM, what is HMM, heavy myromyosin, और what is LMM, तो कहते हैं, ऐसे, ऐसे मीरो मायो सिन के दो monomer, दो monomer, पहला monomer, और किसके बाद, दूसरा monomer, आपस में जुड़ करके एक unit बनाते हैं, बनाते हैं, जो बार बार अपने आपको repeat करेगी, तो बताओ, एक मीरो मायो सिन के दो, दो मीरो मायो सिन के पास, दो tail, दो head और दो arm, अगर मैं ऐसे बोलू, तो आपको क्या-क्या दिखाई पड़ेगा, इनके head में एक जगें पर दिखाई पड़ेगी, साइट, ये वाली साइट, इडिज नोन एस, एक्टिम बाइंडिंग साइट, बोलो के ना, के बगल रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है, किसी को याद है, ट्रोपोनिन, ट्रोपोनिन किसी जगे बैठा हुआ है, अगर उसे हटा दिया जाए, साइट खाली हो जाएगी, उस साइट पे कौन जाकर जुड़ेगा, मायोस, मायोस, जिस जगे से जुड़ेंगे उसका नाम है, एक्टिम बाइंडिंग साइट, फिर से बोलो, एक्टिम बाइंडिंग साइट, और साथ में ये एक एटिपेज नाम का एंजाइम साथ में लेके चलते हैं, और इसका मद्दब है, इनके पास ATP बाइंडिंग साइट भी है, क्या बेटा, ATP बाइंडिंग साइट, तो इनके हैड में दो साइट है, बोलो कौन, एक्टिम बाइंडिंग साइट और ATP बाइंडिंग, अगर मैं इसे अकेले दिखाऊ तो थोड़ा ज्यादा विजिबल होगा, बताओ ये वाली साइट, और ये वाली साइट, ATP बाइंडिंग साइट, बताओ इस पूरे पोर्शन का नाम है, इसका नाम है, इसका नाम है, पताओ ये मीरो मायसिन का एक माली क्योंकि दो, एक, अरे, दो दिख रहा है, और ऐसे एक की दो, दो साथ रहते हैं, और एक यूनिट बनाते हैं, क्या बनाते हैं, एक की एक यूनिट, और यही यूनिट बार बार आपस, आपने आपको repeat करते हैं, the same unit, they repeat themselves, multiple time, बहुत बार repeat करते हैं, मैं कोशिस करूंगा, साइद आपको समझ में आजाएं, माल लिजिए, ये एक मीरो मायसिन है, माल लिजिए, ये एक दूसरा मीरो मायसिन है, like this, ये एक यूनिट है, जहां पर एक यूनिट खतम होई, वहीं से दूसरे की टेल चालू हुई, ये एक मीरो मायसिन है, ये दूसरा मीरो मायसिन है, एक यूनिट दूसरे यूनिट से जुड़ी, फिर दूसरी यूनिट तीसरे यूनिट से जुड़ी, like this, this, फिर तीसरी यूनिट चाथी यूनिट से जुड़ी, पाच्वें इनिट से जुड़ी और ऐसे जुड़ती चली गई और बताओ ये मौनुमर बनने लगा की पॉलिमर भाईयों बहनों अब बताओ इस पूरी की पूरी रसी का ना मायोसीन की मीरोमा ऐसे and now this is known as मायोसीन फिलामेंट बोलो कहे ना और पताओ मायोसीन फिलामेंट इस दा मौनुमर और पॉलिमर और जिसमें क्या बार बार रिपीट कर रहे हैın निड्निड्रो मायोसीन की मैरोमा ऐसे शीम कर रहे है तो कहते हैं अगर इस एक रसी को continuous देखो तो यह रसी सीधी दिखेगी लेकिन इन में कुछ portion बाहर निकले हुए दिखाई पड़ेंगे and these portion are known as cross arms. मैंने arms बोला कि cross arms और इसलिए मैंने अभी तक वो structure खतम नहीं किया जो तुमको मैं बिठाना चाहता हूँ, दिखाना चाहता हूँ मैंने फिर से बोल दिया था, यह मैंने cross arm रखा था कि यहाँ है, यह क्या था, head, यह क्या था, tail, तो एक मीरो myosin unit का, एक मीरो myosin unit का यह क्या है, tail, यह क्या है, head, दूसरे का भी, tail, arm, head, tail, arm, head, एक सीधी रसी बनाएगा और इस सीधी रसी से कौन बाहर निकले हुए दिखाई पड़ेंगे head, बढ़ समलो तो उस रसी के head जो होंगे वो क्या बनाएंगे they will form the cross aam की cross aam aam होना अलग बात है cross aam होना अलग बात है पूरी रसी के respect में निकलने वाला पुछला क्रासा और मीरो मायोसिन का अपना हेड के बाद वाला पूरसन आ रहा है नहीं आया तो बताव पूरी मीरो मायोसिन की रस्थी में तुमने देखा तो छोटे छोटे लट्टू जैसा है स्ट्रक्चर निकल दा हर जगे इसका नाम क्रासा और ये LMM से है कि HMM HMM तो मायोसिन इस मोनुमर और पॉलीमर तो अगली बार जब मैं पूछू कि बच्चा मेरे कि तुम ये मुझे बताओ ये LINE है M LINE बो और ये मायोसिन है बो क्या है तो बताओ ये जो हेड निकले है ये क्या है क्रासा मैं बोलू अगर ये M LINE है तो बताओ ये कौन निकला है मायोसिन मोनुमर की पॉलीमर तो बताओ ये जो निकले हुए है क्रासा नहीं आया आया और अब बच्चे मेरे अगर मैं तुम से बोलू मैं मेरे मदद करना अगर मैं तुम से बोलू कि ये Z LINE है बोलो कौन तो मैं बोलू कि ये जो फाइबर निकले हुए है इनका नाम अब एक्टिन में एक लोग की तीन लोग तीन लोग है बोलो कौन एफ एक्टिन और मैं बोलू कि ट्रोपोनिन फिलाल नहीं है ट्रोपोनिन फिलाल तो जिस जगे ट्रोपोनिन नहीं है क्या वहाँ पर एक्टिव साइड है क्या उस एक्टिव साइड पर आकर क्या उस एक्टिव साइड पर आकर ये क्रॉस आम जुड़ सकती है तो बताओ ये कौन हुआ मायो से ये कौन हुआ तो क्या actin myosin complex है इस चीज को देख करके इस चीज को देख करके actin netroponin को दूसरी साइड से हटाया बताओ दूसरी जगह खाली है इस जगह क्या बन चुका एक्टिं myosin complex बोलो इसने का कि भाया थोड़ा और सरक लो तो बोले चलो सरक लेते हैं तो जेड लाइन थोड़ी सरकी जैसे थोड़ी जेड लाइन सरकी यह वाली active side यहां पहुंच गई और बेटा जो यहां वाली active side थी यहां पहुंच गई यह और नो तो बताओ यह अपनी position से अंदर गई एक filament दूसरे filament पे क्या कर गया slide that is known as sliding filament theory नितिन और हितिन दुनो जल्दी आँ यह किदर रहो यह किदर see एक दोनों दूर जाओ if they are the actin बूलो क्या है यह कौन है actin यह दोनों की beach की line क्या line है यह इसकी line की z line बताओ यह filament actin filament यह वळा एक तीन फिलामेंट में क्या पर F-A-T-I-N-O-G-A-T-O-N-O-G-A-T-O-N-E-N-O-G-A-T-O-N-O-G-A-T-O-N-O-G-A-T-O-N-O-G-A-T-O-N-O-G-A-T-O-N-O-G-A-T-O-N-O-G-A-T-O-N-O-G-A-T-O-N-O-N-O-N-O-G-A-T-O-N-O-G-A-T-O-N-O-G-A-T-O-N-O-G-A ये बेटा हुआ है कौन बेटा हुआ हैन् anticipated chosen अर्म मैं ओं कौन हूं और ये कौन है 있어서 तो इस एक आजिम और करो कि यहां से सबिक्रो civिक निइब सब्सक्रों करना पड़े बसस सब्सक्राइब पर अनिकलिया नहींगि कार कि जैसे ben Myosin Actin' के पास गया उसने Troponin गिरा दिया, क्या गिरा है? Activo side खाली? क्या जिरल है? ये कौन हम लगा? Myosin, लगा? नहीं आया? कौन किसके अंदर गुसा? Actin' Myosin तो कौन band किसके अंदर? i band, j band बताव सारको मीर दूर दूर की पास-पास पास पास, पताओ, kontrashn की रिलेक्षण की, kontrashn, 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 एक बहर रहा ह। मैं अभी पढ़ा नहीं रहा ह। पढ़ाने की तैयारी कर रहा ह। पढ़ाओंगा मैं फित बुलाओंगा अब इस लाइडिंग फिलामेंट थियोरी मैंने छूई भी नहीं मैं तुम्हें ये पताने की कोशिज कर रहा हूं कि वाई देर आर सो मैंनी कॉर्ट रॉस आम यहां पर इतनी सारी क्रॉस आम क्यों है यहां क्रॉस आम ने खीचा तो दूसरी जगह फस गया उसको खीचा तीसरी जगह फस गया और इस तरीके से एक फिलामिट किस पर स्लाइड हुआ कुछ पल्ले बल्ले पढ़ रहा है क्योंकि अभी मैं स्लाइडिंग फिलामिट थेटी पढ़ाने जा रहा हूं actually आप पढ़ाओंगा दुबारा बुलाओंगा इन लोग को जल्दी बोलो कितने प्रकार के फिला मिंटे मैंने पढ़ाई थे एक कौन एक्टिन दूसरे कौन मायो से एक्टिन कितनी चीज़ों से मिलके बना है एक्टिन जिवाला आप बताओ जो मैं पूछूंगा बता दो गया वैसे बहुत खराब क्लास जा रही है क्योंकि आप समझने का कम प्रयास कर रहे हैं लेकिन इसको बहुत अच्छी तरी के साथ नहीं नहीं तुमारे चेरे बता देते हैं एसी चला दे चलाओ चला चलाओ वैया चलाओ यार जो बंद किये था चलाओ बस बस बेटा रुख जाओ आप तुम लोग एसी के चक्कर में ही रहो ये स्लाइडिंग फिलामेंट थे औरी कलम पढ़ाएंगे आप सुनो 28 तारीक तक जो क्लासेस हैं साम की चलने ही उसके बाद आपके लिए खुसकंबरी है केवल साम की क्लासेस बंद और सुबह की क्लासेस चलती रहेंगी आप लोग अपना रिवीजन करिए और 14 अपरेल से फिरी रिवीजन चालू हो जाएगा तो आप लोग टेंसन मत रहेगा जैसे ही जेनेटिक्स खतम होगी जैसे ही जेनेटिक्स में साम को पढ़ाने के मूड में नहीं था क्योंकि भीड बढ़ेगी इसलिए जेनेटिक्स को दो बैचेस में पढ़ाना पड़ेगा साम में तो 1-3-5 और 2-4-6 मिलता है इसलिए अठाइस तारीक के बाद से जनेटिक्स जब चालू होगी या उसके 2-4-5 दिन के बाद से जनेटिक्स जब चालू होगी तो आपको सुबह ही किवल पुलाओंगा मैं एक बाद और अब उन लोगों की सिकायत खतम हो जाएगी पढ़ने का मौका नहीं मिला तो जनेटिक्स वाला पॉर्ट्सन सुबह और हम लोग नियूरोलोजी वाला पॉर्ट्सन भी सुबह पढ़ लेंगे ब्रेन और नर्वस सिस्टम और इसके बाद साम वाली क्लासे साब की खतम आप आराम से साम को खुब रिविजन करिए आप छपेड़ा पुलिया मिल मत जाना क्योंकि मैं टेलता रहता हूँ ठीक है? क्या चेट? तुम बहुत सोते हो तो आप 28 तारिक तक मेरे साथ हैं साम को तो अभी आपको किस दिन आना है? सटर्डे को आना है आज कौन सा है? थर्सडे फ्राइड़ को वैसे चुटी रहती है और सटर्डे को आपको आना है सटर्डे के बाद अब आप केवल मार्निंग तो आप लोग केवल छह दिन आप जनेटिक्स पढ़ने के लिए सुबह आएंगे या फिर नियूरोलोजी पढ़ने के लिए अरे बस बस बहुत दिनों से मैं भी चाह रहा था कि थोड़ा रिलाक्स मिले और रिवीजन चालू होगा क्या चालू होगा? या हुआ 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 है गश्चाओ पाह गश्चर्ण चालू हुआ है या न हमे छाह रहे हैं लिए तो आप लिएज़ प्रूंग तो आप के लिएक्ट आप लिए अस्टाप लियूरोज पाहँआ है mechanism of contraction of muscles इसको समझाने के लिए we have a theory that is known as sliding filament theory और यह theory बताती है कि जब एक filament दूसरे filament के ओपर slide करता है तो muscle fibril contact होते हैं muscle fibril contact होने के वज़े से muscle fibril contact होते हैं muscle fibril contact होने के वज़े से muscle bundle contact होने के वज़े से muscle contact होने के वज़े से तो इस sliding filament theory को बहुत detail में समझने का time है जिसको भी यह लग रहा है कि नहीं आएगा वो भी अपना दिमाग दुरूस्त करके बैटे बहुत आसान है और बहुत आसानी से आ सकते हैं sliding filament mechanism theory को समझने के लिए सबसे पहले आपको brain तक चलना पड़ेगा याद रखना क्योंकि skeletal muscles हमारे voluntary control में किस control में और हम लोग voluntary control वाली muscle ही पढ़ रहे है इतने दुनों से हमने पुड़ा था कि तीन प्रकार की muscle हैं cardiac muscle, visceral muscle और skeletal पर मैंने तीनों muscle डिटेल में पढ़ाने के वज़ा है किवल कौन से पढ़ा है skeletal तो brain से voluntary control की वज़े से एक motor nerve के द्वारा message भेजा जाता है तो brain से आपके पास एक nerve आती है और nerve एक message लेकर के आती है via exons किसके तुरू और exons के दौरा जो एक message लेकर आ रही है nerve ये जाकर के muscles के पास जाकर के रुपती है let's suppose this is the muscle मान लिजे कि ये वो muscles है जिसे उसे contract करना है अगर ये muscle है तो आपको मालूम है इसके अंदर bundle होंगे myofibril होंगे बहुत सारी चीज होंगे याद रखना है जहां पर nerve और muscle आपस में जुड़ती है उस जगे एक junction बनता है and that junction is known as MMJ neuromuscular junction neuromuscular junction फिर सबलो this neuromuscular junction is also known as अगर मैं इसको सही डंग से बनाऊं की है हमारी nerve के endings है exon की nerve ending है बेटा एकदम सांतर होगे तो भी समझ में आएगा नहीं तो नहीं आएगा फिर तुम कुछ भी को यह माल लीजिए कि exon है और nerve का portion है message लेके आया और यह जो message आया वो किसी muscle तक पहुंचा let's suppose यह वो muscle है जिसको हमें contract कराना है this is the muscle तो यहाँ पर जो बेटा जो भी junction बन रहा है इसी का नाम क्या है neuro junction neuromuscular junction इसी को हम लोग motor end plate बोलते हैं बोलो क्या बोलते हैं motor end plate it is known as motor end plates याद रखना यह आने वाली nerve जो है यह exon की बनी है जब तक nervous system ना पढ़ लो तब तक exon थोड़ा कम समझ में आता है लेकिन आप मान के चलो कि nerve का एक fiber है नाम बता exon बाते मत करो बेटा exon के terminal में present है exon terminal बोलो क्या exon और exon terminal के पास present है vesicles बोलो क्या vesicles अब मैं पूछूँगा जवाब आपको देना पड़ेगा present है vesicles फिर से बोलो और जैसे ही message बेटा in vesicle तक पहुँचता है किस तरक vesicle छोडो फिर से बोलो किस से मेंसेज आया है कौन से exon से नर्व कैसी नर्व मोटर नर्व आपकी बाड़ी में दो प्रकार की नर्व है जो stimulus को brain तक ले जाए sensory पिर समलो और जो काम करने के लिए है motor जो muscle को contact करा है motor जो muscle का stimulus ले जाए sensory तो जो muscle को contact करने वाली नर्व है इसका नाम है motor नर्व motor नर्व एक voluntary message लेके आई तुमने का मुझे अपना हाथ मोड़ना है मन में सोचा और मुड़ गया हाथ मोड़ने के लिए तुमने एक नर्व का संदेश उस muscle तक पहुँचाया muscle पे जाकर नर्व जैसे जुड़ी उसने बनाया motor end plate also known as neuromuscular jensen motor end plate के पास प्रेजेंट है exon terminal पिरसे बलो exon terminal के पास है vesicle बलो क्या vesicle और in vesicle में present acetyl koline बलो it is known as neuro hormone that is known as acetyl koline बलो और जैसे acetyl koline नाम का बेटा ये neuro hormone muscles के उपर छोड़ा गया muscle ने पैदा किया बेटा muscle ने पैदा किया impulse बलो क्या पैदा किया impulse बलो क्या पैदा किया और impulse पैदा होते ही muscle contraction के लिए तैयार हुई क्योंकि impulse पैदा होते ही यहां पर present है ER जिने हम लोग बोलते है SR what is a star बलो acetyl koline का message जैसे कहां पहुँचा muscle बताओगे नहीं तो मरोगे कहां पहुँचा muscle तो muscle में किसने ये message पहुँचाया किसने पहुचाया acetyl koline पिर सबोलो acetyl koline और acetyl koline का message जैसे ही पहुचा पहुचा muscle तक muscle क्या हो ने क्या जनरेट किया impulse फिर सबोलो impulse फिर सबोलो impulse muscle impulse जनरेट करी और impulse जनरेट करने की वज़े से यहां पर ER एक्टिवेट हुए what is ER सार्को प्लास्मिक और इन सार्को प्लास्मिक रेटिकुलम से अचानक एकदम बंबिस्वोड जैसा calcium निकला क्या निकला calcium थोड़ा की बहुत आप बहुत आप bursting of calcium बहुत ज्यादा calcium निकल पड़ा और यह जो bursting of calcium है इसने ट्रोपो निन ढोड़ना चालू किया किसको ढोड़ना चालू किया और सायद तुम्हे ट्रोपो निन याद है कहां पर है हाँ affective पर है अभी समझदारी की तुमारी परा कास्टा है अगर अभी समझदारी गरबढ़ की तो फिस sliding filament theory नहीं आएगी अभी नहीं आएगी यहां तक मुझे समझाओ mechanism of muscle contraction कौन सी muscle cardiac muscle visceral muscle skeletal muscle हमारे voluntary control में है कौन control कर रहा brain brain message भेज रहा किस nerve में motor nerve muscle ले गई कहां तक muscle nerve ले गई muscle तक message by nerve और muscle का junction ना मताओ neuromuscular junction neuromuscular junction में nerve endings बोलो also known as axon terminals बोलो उनमें क्या प्रजेंट है विसाइकल विसाइकल के अंदर एसेटाइल पोली जैसे ही message nerve ने दिया कहां पर पहुचा विसाइकल क्या तूटे विसाइकल विसाइकल तूटने से क्या निकला एसेटाइल कोली फिर दो बो एसेटाइल कोली एसेटाइल कोली कहां से निकला nerve से कहां पहुचा muscle में it is known as nerve to muscle muscle में क्या पैदा हुआ impulse फिर दो बो impulse पैदा करने वाला हर्मोन कौन है एसेटाइल कोली और जैसे ही impulse पैदा हुआ इस muscle के अंदर muscle के क्योंकि इसका नाम है सारको लेमा सारको लेमा के अंदर सारको प्लास्म सारको प्लास्मिक रेटीकुलम पिर दो सारको प्लास्मिक रेटीकुलम एक्टिवेट हो गया सारको प्लास्मिक रेटीकुलम एक्टिवेट होते ही क्या निकली कैल्सियम कहा निकली है सारको प्लास्मिक रेटीकुलम चलो मैं एड करके पीछे जा रहा हूँ और मुझे बताने की कोसिस करना तो, सारको प्लास्मिक रेटी कुलम ने क्या निकाल दिये हैं? बोलो क्या निकाल? क्या निकाल से, अब क्यलसियम चिलाते हुए घूम रही कि अब मुझे ट्रोपोनिन मिल जाए तो उसकी खैर नहीं तो किसे ने का तुम कैल्सियम को कहा कैल्सियम तुम ट्रोपोनिन को कहा ढूंड रही हो तुम देखो इस लाइन का नाम Z-Line है क्या नाम है इस लाइन का नाम Z-Line है और तुम्हें मालूम नहीं कि यहां पर तीन फाइबर है आ रहे हैं तीन क्या दो फाइबर है किसके एक्टिन के हैं और दो फाइबर हैं ट्रोपोमयोसिन फिर से बोलो और इसी ट्रोपोमयोसिन के ऊपर बोलो क्ष fragments in के ऊपर बोलो है तो प्रोपोमयोसिन के ऊपर कौन बैटा हुआ है प्रोपोनिन बैठा हुआ है तो उसने का यह जो ट्रोपोनिन बैठा है यह मेरी एक्टिव साइट पर नहीं बैठा है कहीं पर भी बैठा हो मैं इसको छोड़ने वाली नहीं कौन बोला कैल्सियम कहां से निकला सार्कोप्लास्बी गिरेटिवला तो क्या यह सिल के अंदर की फालत हैं बता ilrygai नहां सार्कोप्लियमा यह क्या है सार्कोप्लास्बार केल्सिय吗 का निकला कैल्सियम श्यार की हम में किसे अठ्रक किया रोडर पर औरो उस ने जो साथ एक बमपलेक्स बनाया जैंता इस जोलो केल्सियमं कोली ओपलेक्स इढने और प्लम कॉल्सि Ergeb infinity पत इसको छोड़ के पाहरा गया और उस जगे क्या खाली हो गई active side क्या खाली हो गई और अगर active side खाली हो गई तो इसी का तो इंतजार कौन का रहा था मायो से अगर इधर खाली है तो इधर भी खाली है सब जगे पर active side खाली है और active side अगर खाली है तो भाई बचना नहीं और बताना मुझे, बताना ध्यान से, बता हो यह वाली line का नाम M-line और आपको मालूम है, यह है myoc और इसका नाम cross है इसका नाम cross है इसका नाम cross है और cross है मिशी क अंध्य تजार कर रही थी क्योंकि इस जगह कौन बैठा था और क्यों ले गया कैल्सियम तो अगर नर्व इंपल्स ना आया होता नर्व इंपल्स एसे टाइल कोली ना निकलता एसे टाइल कोली एसे टाइल कोली ना निकलता इंपल्स इंपल्स ना बनता तो एसार एक्टिवेट एसे आर एक्टिवेट लेकिन इसका उल्टा हुआ, नर्व इंपल्स आई, एसेटीन कोली निकला, इंपल्स बना, एसार ने निकले कैल्स, कैल्सियम ने किसके साथ रेक्षन किया, ट्रोपोनिन, ट्रोपोनिन के साथ करते ही कैल्सियम ट्रोपोनिन कांपलेक्स, और जैस से कैल्सियम ट्रोपोनिन का क्या खाली हो गया और एक्टिव साइड को देख करके भाया आपका मयोसीन क्या उस Actin के साथ जुड़ गया कौन सा complex बना Actomyosin complex पिर से बो और इस Actomyosin complex को बनना इतना आसान नहीं है आप की नशी आडी ने इसको भी detail में समझाया है कि कैसे एक्टो मायो सिन बनता है आगर तुम एज्यूम कर सकते हो गुरू तो वो एस कर पाओगी नहीं तो नहीं कर पाओगी मान लो ये हैड है और ये किसको पकड़ दिया गया लेट सबोज मैं मायो सिन हूँ खड़े और मेरे तर्ब मुद कर कर के खड़ kommun दूर जितना खड़े हो सकते यस और ये अगर जगे थी जिसका नाम था प्रो कोने बोलो के नाम और यहां पर क्या थी यह पहली एक्टु साइड है इसमें ट्रोकोनें था कौन था ट्रोपोलिन पका और ये दूसरा हेड है ये दूसरा हेड है मैं कौन हूँ ये कौन है तो मैंने इसको बुलाया और इसमें जोड़ा और इसको इसके साथ जोड़ा नहीं आया आगे फिर मैं इसको जोड़ूँगा और इसे अपनी तरफ बुलाता जाओंगा कौन किसके उपर स्लाइड कर रहा है acting किसके उपर myosin myosin अपनी जगे से हिला कौन आता जा रहा है acting फिर सब देखे it is acting यहाँ पर कौन था ट्रोपो ट्रोपो ने था यह कौन है cross head यह भी क्या है cross arm फिर सबलो cross arm है पताईए यह cross arm थी यह cross arm थी cross arm ने इसको पकड़ा तो इसने इसको नहीं आया अगली cross arm उसको पकड़ेगा और जितनी active side होंगी एक एक करके अंदर आती चली जाए नहीं आया अभी में नहीं आया आया तो कौन सी line बारने लगेगी Z line किस तर की तरफ M line कौन से band की तरफ Dark band तो इधर भी M line होगी इधर भी ectomyosin complex बनेगा इधर की Z line भी अंदर घुशने लगेगी किस band के अंदर Dark band क्योंकि जहां जहां तक myosin वहां वहां तक Dark band तो मैंने light band को पूरा किधर बुला लिया Dark band और dark band बेटा किस light band कहां गुश गया Dark band पता हो light band बचा की नहीं बचा तो दो Z line दूर थी कहां गई Pass नहीं आया आया तो क्यों किसके ओपर slide किया तो बोलते हैं सर जी ये cross head का ectomyosin complex बनना भी बड़ा बहुत बड़ी बात है कैसे बनता है आईए उसके भी step book ने दिखाएं चलिए सारे लोग ये book के step को ध्यान से देखेंगे बोलते हैं कि सर जी आगर ectin के filament आप देखते हैं तो इन ectin के filament के पास active side present है और उसी समय पर आप यहां पर myosin का head देखते हैं ये myosin का head देखते हैं ऐसे myosin के बहुत सारे head है और किसी ने बताया था myosin के head में दो side किसी को याद है कुछ याद नहीं है याद है बोलो क्या नाम था acting binding side क्या यहां पर क्या यहां पर acting binding side है क्या यहां ATPase भी है तो बता हो ये वाली side किसके साथ जुड़ेगी acting पर acting के साथ जुडने के लिए सबसे बड़ी जरूरत है ATP पिर समलो और ATP नहीं ATP का dissolution ATP का ATP तूट चुका होना चाहिए ADP और inorganic phosphate पिर समलो तो जब ADP और inorganic phosphate आपस में तूट चुके होते हैं तभी ये complex बनता है नाम बताओ actomyocene complex पिर समलो फिर से सुन लो कौन सा complex actomyocene complex page नमबर में बता देना हूं बाकी तुम देख लो वो बड़ा चोटा बना बड़ा वो भी है page नमबर तीन सो सा तो जब तक ADP और phosphate है तब तक bond बना नहीं है जैसे ही ADP phosphate बन चुका वैसे ही बटा cross band बन गया cross band का नाम क्या है actomyocene complex पिर से बोलो actomyocene complex और actomyocene complex ने इसे जर्क दिया अगर इधर से आया है तो इधर की तरफ जर्क देगा तो कौन सी आर्म जर्क देगी cross arm पिर से बोलो cross arm तो cross arm जर्क कब देगी जब ATP का क्या हो गया dissolution क्या हुआ dissolution करके उसने क्या बनाया ADP inorganic phosphate अगला point अगला diagram जब यह हो चुका होगा तो अगला diagram बनानी कुछिस कर रहा हूँ head इस समय पर आपकी actin के साथ जुड चुका है किसके साथ जुड चुका है actin this actin के साथ अगला point क्योंकि यहां पर ATP का dissolution हो चुका है और जैसे dissolution हो चुका है head ने जर्क देना चालू किया है जैसे ही जर्क देना चालू किया इसका मतलब head जिस position में था उस position से दूसरी तरफ खिचा है और कि इसे खीच लाया है actin पर सबलो और जैसे ही actin को यह खीच लाया है तो actin बेटा active side के साथ खिच के चली गए और जैसे ही बेटा इसने खाली कर दिया तो अगली position क्या होगी अगर मैं इसी position के बनाऊ तो यह जर्ग करके इस वाली side को आगे बढ़ा चुका है तब तक उसे दूसरी side दिग गई किसकी? अब दूसरी side दिग गई तो अब इसे पहली side छोड़ करके दूसरी side पे जाना है प्लीज इसे समझने कोशिस करो मेरे पास motion picture नहीं है अगर मैं इस side को पकड़ कर आगे खीच दूँ तो पूरा का पूरा actin filament आगे चला जाएगा और अगर actin filament आगे चला जाएगा तो जो पीछे वाली side है वो कहा है कि आगे और अगर आगे side आगे और मेरे reach में मेरे reach में तो मुझे पुरानी वाली side को छोड़ कर पीछे वाली side को पकड़ना पड़ेगा तो दुबारा इस crossband को तोड़ने के लिए तोड़ने के लिए फिर से बोलो अब आपको यहाँ पर भेजने पड़ेंगे नए ATP बोलो और जैसे ही ATP जुड़ेगा बोलो फिर से बोलो जैसे ही ATP जुड़ेगा crossband तूट जाएगा यानि active side जो भी पहुँची थी crossband चूट चुट चुका है मायो सिन का क्योंकि उसमें ATP जुड़ गई है और अगर crossband तूट चुट चुका है तो नई active side खाली हो चुकी है नई active side खाली हो चुकी तो पुराना वाला active side आगे बढ़ा दिया गया है जिसे दूसरे crossband ने दूसरे head में पकड़ लिया yes or no? अब इस head में क्या जुड़ चुका है? ATP लेकिन ATP जुड़ने से नया बैंड बनता नहीं है बलकि ATP जुड़ने से पुराना बैंड टूपता है अब ये ATP फिर से क्या करेगा? dissolve, क्या होगा? कितने पाम में? ADP और inorgan फिर से क्या बनेगा? crossband और फिर से इसे आगे खीचा जाएगा? तो एक फिलामेंट, दूसरे फिलामेंट पे क्या करेगा? slide, and this is known as sliding filament theory किसको नहीं आया? एक बार आओ आओ भाई इने तिन फिर से क्योंकि आप आप बेटा के वहले से ऐसा ही समझा जा सकता है see, आपको दो एक्टिव साइट करनी है दो आप यहें रहना यह क्या है? acting active side, ठीक है? ठीक है, यह active side यह क्या है? active side, इसमें कौन बेटा? इसमें कौन बेटा? neuromuscular junction से क्या है? astile tone क्या निकले? calcium क्या ले गए? troponin, क्या बनाया? प्लीज अभी सूचेगा इस मायोसिन में ATP है लेकिन ATP के फॉर्म में की ADP और इनॉर्गनिक जैसे ADP इनॉर्गनिक फॉस्पेड बना ADP और क्या बन गया क्रॉस अब मेरा किवल यही हां देखना क्योंकि मैं एक को दिखाऊंगा एक साथ दो देखोंगी तो दोनों नहीं समझ पखाऊ एक एक ही हाई एक ही क्रॉस अम देखो जैसे ही क्रॉस अम बनी क्या बनी क्रॉस अम बनते ही हेग ने जरक अलग नहीं हुआ लेकिन जिस जगे ये हुआ करता था ये वो जगे ये वो जगे मैं ये वो जगे देख रहा हूँ उस जगे नई active site आ गई है देखे मैं वही जगे पर हात रखा हुआ हूँ ये वो जगे जहां पर active site हुआ करती थी yes or no अब इस जगे से मैंने जर्क मांगा तो बताओ नई active site उस जगे आ गई जहां पर मेरा head हुआ करता था लेकिन मुसीबत ये है कि जब तक मैं इसको नहीं छोड़ता इस पर bond तो याद रखना अब मुझे क्या चाहिए नई ATP फिर दो लो तो जैसे नई ATP जुड़ी क्या टूटा cross band और तुरंत मैंने दूसरा पकड़ दिया पकड़ दिया तो फिर इसका क्या हुआ इसका आगे वाले के पास पहुंच गया है अब फिर ये क्या मारेगा ATP से ADP और inorganic phosphate क्योंकि ATP जुड़ने से band तूटता है और ADP और inorganic phosphate बनने से band बनता है और जैसे ही बना अब फिर मैं जैसे पही मिड कोई नया साइट खाली होगा और इस तरीके से मैं जैसे खीचता हुआ नहीं आया विट प्लीज सिदिस अगे यह क्या है यह वाला मायोसीग अबि सुनना मायोसीग गांग इसामे लेकिन जब तक ब्रिज नहींबनेगा जब तक ATP, ADP और Inorganic Phosphate में ना तूट जाए जैसे ATP, Inorganic Phosphate और ATP में तूट गए, क्या बना? बस यही सीख लोगे, क्या बना? Cross, इस समय ATP है की नहीं है? है, इस समय मेरे पास ATP है लेकिन Cross Breeze, क्यों? क्यों कि ATP से Cross Breeze? ATP के ADP और Inorganic Phosphate बनता है क्योंकि उससे क्या निकलेगी? Energy, बताओ इस समय में पास ATP है है, लेकिन बेटा Bond ATP टूटी? Inorganic Phosphate बना? क्या बना? Bond आप इस समय में बताओ, ATP है की ADP? Inorganic Phosphate यूज कर लिया? मैंने जर्क मारा? जर्क मारा तो बताओ, क्या ये मेरे पास आ गया? लेकिन इस समय जहां मेरा हाथ हुआ करता था वहाँ पर नई साइट काली हो गई है लेकिन उस साइट को पकड़ने के लिए मुझे क्या चाहिए? ADP फिर मैं पकड़ लूगा? फिर CrossBitch मारूगा? और फिर आगे पहुचूँगा फिर मुझे छुडाने के लिए क्या चाहिए? ADP छुडाने के लिए ADP और Cross Arm बनाने के लिए ADP और Inorganic Phosphate पकड़ लिया? फिर आगे खिच लिया? पूरा का पूरी Z-Line किसके अंदर घुज गई? मेरे Myosin और Myosin is Isotropic तो बताओ अभी Light Band बचा की नहीं बचा? नहीं बचा क्या बचा? Dark Band तो इनका Center क्या है? Z-Line इनका Center Z-Line और दोनो Z-Line आस-पास आगे ही? और किसके अंदर आगे? ये Myosin ये Myosin Band डार की लाइब बताओ Z-Line पास आगे ही तो Contraction की Relaxation और जिस दिम भी मैं इसे छोड़ूँगा क्या मेरे Cross Arm तूट जाएंगे? क्यों Cross Arm तूटेंगे? कुछ देर तक Stimulus रखने के बाद? कुछ देर? SR काम करना बंद कर देगा सार को क्या है? जो Calcium ते वापस लौट जाएंगे? Calcium वापस लौट गए तो Active Side घिर किस से जुड़ जाएगी? प्रोपों ने और Head फिर से खा ले Contracts Relaxation Relaxation ये कौन है? Myosin ये कौन है? Active एक filament, एक filament, दूसरे filament पे क्या करा? Slide और इसका नाम है Sliding Filament Theory कौन अपनी जगे से हिला भी नहीं है? Myosin कौन हिला? Actin Actin Slide over Myosin Filament नहीं है? और इसको बनाने के लिए क्या चाहिए? Myosin, Actin, ATP बोलो? ATP बताओ, bond बनाने के लिए ADP और Inorganic बन तोड़ने के लिए ADP ADP और इसको मैं पढ़ना चाहूँगा मेरी book उठादो और फिर जाओ बैठो बहुत सारे cross head है बेटा तब दूसरा Myosin की line दूसरे को नहीं contact कर रहे होगे तो बेटा, पूरा continuous, simultaneous contaction होगा 10 लोगों को खड़ा करो 10 Myosin एक मुझे खड़ा करो एक और खड़ा करो सब अपने अगल बगल वाले को खीचे तो मैं नहीं हिलूँगा आप पर actin किसमें गुस्ती जाएंगी Myosin सी, यह नहीं चलेगा अच्छा sliding filament theory पढ़ने के बाद में छोड़ता हूँ जल्दी पढ़ो mechanism of muscle contraction mechanism of muscle contraction best explained by sliding filament theory which states that contraction of muscle fiber takes place by sliding of thin filament over thick filament कौन किसके ओपर thin किसके ओपर thin thin कौन था और थे कौन था Myosin muscle contraction is initiated by a signal sent by central nervous system what is central nervous system brain by a water neuron motor neuron along with the muscle fiber connect to constitute a motor unit क्या बनाती है motor the junction between a motor neuron and sarco lemma of the muscle fiber is called as neuromuscular junction or motor end plate a neural signal reaching the junction release the neurotransmitter नाम है acetile poly which generate action potential in sarco lemma this spread through the muscle fiber cause the release of calcium ion into the sarcoplasm किसने निकाला sarcoplasmic reticulum increase calcium level lead to binding of calcium with subunit of troponin क्या बनाया calcium troponin complex कौन खाली tropomyosin की active site subunit on troponin actin filament thereby removing the masking of active site for myosin utilizing the energy from ATP hydrolysis myosin had now bind to expose active site on the active actin to form crossbiz कब crossbiz बनेगा ATP जुडने से की hydrolysis हाँ फिर से बोलो hydrolysis of ATP ATP की जब hydrolysis होगी और hydrolysis के मतलब ADP और inorgan जब ऐसा होगा तो रख दो बेटा बहुत बड़े तो मेसिम नहीं रहे हो हम भी पढ़ा रहे है छोड़ते हैं भी पांच मिनट में बंद हो गया तो क्या किया जाए मैंने तो चलने के लिए बोला था बच्च अभी मार हो गया तुमारा बैट लग है the myosin had now bind to the exposed active site and from the crossbiz crossbiz कब बनेगा ATP से के गया hydrolysis साब उसी के ठीक नीचे वाला है डाइगराम देखो ठीक नीचे वाला डाइगराम ADP और phosphate है अब crossbiz बनने वाला है अगला point crossbiz right hand side पे crossbiz और crossbiz जब बन चुका है तो उसे तोड़ने के लिए ADP और inorganic phosphate को निकालना पड़ेगा तो तीसरे डाइगराम में ADP और inorganic phosphate निकल गया the attached actin filament towards A-band what is A-band light की dark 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 band की तरफ किसे खीचा गया actin filament को what is A-band dark किसको खीचा गया actin filament the Z-line attached to these actin are also pulled inward thereby causing the shortening of sarcomia दोनों तरफ की Z-line पास आने लगी क्या हो गया sarcomia इस बच्चे की सबसे बड़ी समस्षा है कि ये वाली दोनों Z-line तो पास आ गई लेकिन आगे वाला myosin तो अपनी तरफ कीच रहा होगा yes तो ये fiber एक दूसरे के respect में पीछे आएंगे मैं myosin, दूसरा myosin, तीसरा myosin और सारे myosin अपनी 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 एक्टिन को कीच रहा है तो सारी एक्टिन अपने एक निट वेक्टर की वजे से किसके हैं अपने अपने A-Band की तरफ इंट्री कर रही है यद रहगा? yes आगे चल नहीं आया? आगे आ? ओके this cause sorting of sarcomyarize contraction it is clear from the above step during the sorting of the muscle contraction the eye band gets reduced कौन सब बंड बन रिजूस होगया? Eye band वय? क्योंकि आई band बनता था Actin's से और Actin कहां भुझ गई मायो से और मायो सेक दाइंधर घुझ गई तो בה वह वह कर दिख दिख गई तो flirting finds होकए तो अभ ये आई band नहीं है ये क्या है ये एब है जब तक वह overlap नहीं थे कब तक क्या थे आई band तो बताओ आई बेंड किसमें घुस गया, एबेंड, और सारको मियर छोटी हो गई, आगे चुनो, दा, मायोसिन रिलीज दा ADP and inorganic phosphate, गोस बैक टो इस रिलाक्स स्टेट, रिलाक्स स्टेट में जाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ADP and inorganic, and new ATP, इसको underline करना, a new ATP bind and cross bridge is broken, बताओ ATP hydrolysis की binding, binding होते ही क्या हुआ, cross bridge break हो गया, और आगे सुनो, इसका मतलब ATP जुडने से, cross bridge बनता है की तूटता है, आगे सुनो, the ATP is again hydrolyzed by the myosin head and the cycle of cross bridge formation, and breakers is repeated, causing further sliding, main समस्या यही है, कि ATP जब आकर head में जुडेगा, ATP जब आकर head में उस समय पर वो पुराने cross bridge को छोड़ रहा होगा, और जब ATP की क्या होगी, hydrolysis, तो वो नए cross bridge को बना रहेगा, और यह चलता रहेगा, तोड़ना, बनाना, तोड़ना, बनाना, तोड़ना, बनाना, और किसे खीचना, active sir, और जिसको खीचा, वो दुबारा वापस नहीं जा पाएगा, उसके बाद वाले उखीचा, और इस तरीके से क्या पास आने लगी है, जएद लगा, प्लीज, आप लोगों के messes almost मुझे मार देते हैं, अगर आपको अभी भी नहीं समझ में आए, तो मुझे हाथ उठा के बताओ, जब आप लिख देते हो, सर समझ में नहीं आए, तो मुझे लगता है कि मैं थोड़ा odd time किताता, साहद आ जाता, अभी आ गया, कौन सी hypothesis, sliding film, कौन किस पर slide हुआ, थिन थिक पर की थिक थिन पर, और जो लोग ये नहीं समझ पा रहें, वो बिकार हैं, बताओ, जब मायोसिन एक्टिन पर जुड़ेगा, किस पर, मायोसिन एक्टिन पर जुड़ेगा, उसके लिए क्या क्या चाहिए, ATP, कैल्सियम चाहिए, कैल्सियम चाहिए, चल्दी चोड़ रहा हूँ, पताओ, कहां से message आया, ﷺ, एक्जॉन टर्मिनल पर आया, what shall come? FR, साथी निकला, Kerry Corps扉, मुसल में गया? कैल्सियम आये, प्र्ण। सार्कोल्मार मेरे मेसेज किस पर ले गयी ? कैल्सियम आये? yes sir, proponene के पास गे yes sir, क्या बनाया, proponene calcium complex, active side खाली हो गई, yes sir, mayosin आया yes sir, उसने कहा मुझे ATP चाहिए ATP आया, yes sir, उससे कुछ नहीं हो, ATP की क्या होई hydrolysis, पिर दोलो hydrolysis होते ही क्या बन गया cross breeze, पिर दोलो cross breeze, बेटा, contact हुआ yes sir, contact होते ही बेटा याद रखना, ADP और Inorganic Phosphate हैं, हैं, अब इसे करना है, relax, क्या करना है, relax, क्या छोड़ना पड़ेगा, ADP और Inorganic, यह relax होने लगा, और relax होते समय, इसको चाहिए Crossbees तोड़ना, Crossbees तोड़ना, और ऐसे तूटने वाला, तो पुराना ADP निकल गया, नया ATP आया, जैसे होने से कुछ नहीं होगा, फिर से इसकी Idolysis होगी, नई active side को पकड़ेगा, खीचेगा, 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 और खीचेगा, खीचेगा, और खीचेगा, पूरी Z-Line को पास लेगा, अभी भी नहीं आया, कौन किस पर slide किया, acting किस पर, हाय से, बोलते हैं, पूरे फाइबर को contract करने के लिए ATP चाहिए, क्या चाहिए, और आपको ATP के लिए oxygen चाहिए, क्या चाहिए, तोकि oxygen से की presence में क्या होगा, respiration, पिसे बोलो, तो जितनी ज्यादा, उतना ज्यादा, ATP, उतना ज्यादा है, atomyosin complex, लेकिन इस oxygen को पकड़ने के लिए एक pigment चाहिए, और बताओ, ब्लेड में चाहिए, कि मसल में, फिर दोलो, oxygen को ब्लेड में पकड़ना होता, oxygen को, तो वो होता है, हीमो दोडे, यादो जी, सीधे ध्यान दो, ऐसा काप, ऐसी कौन सी नाटक कर दिया हमने, जो तुमको हसी आ रहे, इसर देखो, आगर oxygen को ब्लेड में पकड़न होता, कहाँ पर, ब्लेड में, तो कौन होता है, लेकिन बेटा, oxygen को मसल में पकड़ना है, कहाँ पर, मसल में, तो याद रखना, oxygen को मसल में पकड़ने वाला भी एक पिगमेंट होता है, नाम है, मायो ग्लोबिन, फिर से बोलो, मायो ग्लोबिन, वहाँ पर क्या था, हीमो मतल blood और myo मतला muscle बोलो तो जिन muscle fiber में myoglobin ज्यादा myoglobin ज्यादा उनमें oxygen कम के ज्यादा ज्यादा और इसी वज़े से वो fiber red दिखेंगे क्या दिखेंगे red तो जिनमें myoglobin ज्यादा उन fiber को बोलेंगे red fiber बोलो फिर समलो red fiber और जिन बेटा muscle fiber में myoglobin कम, myoglobin तो बताओ वो muscle fiber में oxygen ज्यादा की कम और oxygen कम तो वो पीले दिखेंगे या पिर white दिखेंगे and these fiber are known as white fiber फिर समलो इसका मतलब है पिपी जी ध्यान दो इसका मतलब है कौन से fiber oxygen की abundance में काम करते है हाँ और कौन है जो oxygen की कमी में हाँ white fiber और जब white fiber काम करेंगे कौन से fiber तो बताओ aerobic respiration की anaerobic और anaerobic respiration होगा तो बनेगा lactic acid फिर से बोलो और lactic acid अगर जमा होने लगा तो muscle में होगा pain और इसी pain को बोलते हैं थकान बोलो क्या तो बताओ ज़्यादा कौन थकते हैं high fiber और कौन नहीं थकते हैं red fiber तो जो मेराथन दोड़ते हैं कौन उन्हें थकना नहीं है थकना नहीं है तो उन्हें क्या चाहिए red fiber तो आप जितना ज़्यादा दोड़ोगे body में कौन से fiber बढ़ेंगे red fire लेकिन जो sprint racer होते हैं जो hundred meter दोड़ते हैं कितना उनको बेटा बहुत तेजी से जोड़ना है उनको oxygen की इंतजार नहीं करना है कि oxygen आएगी तो हम काम करेंगे याद रखना oxygen आए चाहे ना आए क्योंकि 9 second 10 second की race है 9 10 second की race को जीत लो उसके बाद चाहे दिन भर पैर दर्द करें क्या फरक पड़ता है इसलिए जितनी भी sort racer होंगे कौन से उनमें कौन से fiber white fiber और जितने भी long racer होंगे याद रहेगा तो बताओ red fiber किन में ज़दा कौन aerobic respiration के साथ muscle contraction करेंगे red fiber और कौन है जो anaerobic और जब भी anaerobic respiration होगा glycolysis होगी क्या होगी और glycolysis से क्या बनेगा glucose से pyruvic acid पे सो लो और pyruvic acid से क्या बनेगा lactic acid और lactic acid बनेगा तो aerobic क्या नारोबिक तो lactic acid बनने के chances ज्यादा कहा और इसलिए बोलते हैं कि जितने white fiber होंगे इन में mitochondria भी कम होंगे क्यों क्योंकि mitochondria oxygen की presence में काम करते हैं और इन पे oxygen नहीं है और बताओ इन में mitochondria कम की जाएवा तो बताओ किन दो fiber में mitochondria जादा जादा किन में myoglobin जादा किन में oxygen जादा कौन slow fiber red fiber मेराथन कैसे दोड़ता है fast कि slow कौन slow fiber कौन fast fiber किन में lactic acid किन में mitochondria कम कौन sprint racer कौन मेराथन racer तो कोई लंबी दूरी का धावक है उसमें क्या होगा red fiber cricket खिलाडियों में red fiber पूरे दिन बर जादा है रन लेने के लिए बताओ कौन सा fiber लेकिन उसेन बोल्ट में बाइब बाइब तो कौन सी रेस दोड़नी और इसके लिए आपको training करनी पड़ती है अगर आप लंबी दूरी के खिलाड़ी हैं तो आप अलग तरीके से training लोगे और अगर आप सौट दूरी के खिलाड़ी हैं तो आप अलग तरीके से training लोगे और आपने अंदर क्या बढ़ाओगे रेड फाइबर और वाइबर और कुछ नॉन वेज खाने वाले होते हैं बकरे का मांस इड़ रेड फाइबर येस रेड मीट बोलो क्या आप चिकन की मटन मुर्गे का चिकन की और बकरे का तो किसमे रेड फाइबर ज्यादा मता है टेक केर गुड लाग भवाएब बटवा दो